तो ही गाइज यह है वीडियो को पार्ट टू जिसमें मैं हनमा जी को ट्रॉक करहाँ और आज की इस वीडियो में मैं हनमा जी को फेस को कम्प्लिटली शेड कर दूगा सो या, make sure you watch the land मैं basically हर जगे एक extra layer add कर रहा हूं जिससे add the end थोड़े अच्छे डिटेल्स है सो मैंने nose पे भी ऐसी layer add करी और जहांपे dark था, वहांपे मैंने 10B और 8B की pencil का use किया और जहांपे मेरे को highlights देने थे वहांपे मैंने sharp edged eraser यूज़ किया जिससे highlights और भी जादे clear है और यहांपे चिंद की जगे मैं यहांपे layers add कर रहा हूं जैसे कि आप देख सकते हो layer layer, so आपको भी ऐसी करना है तब आपका realistic skin का texture अच्छे से दिखेगा and yeah, याद रखना है जब भी आप graphite pencil से कोई भी drawing कर रहे हो आप एक extra paper रखो जिससे जब आप उसके ओपर detail side कर रहे होगे तब आप उसे use करो ताकि आपके drawing पे shades ना लगे mouth के लिए मैंने सबसे पहले 2B pencil से layer add करी उसके बाद मैंने 4B से थोड़े detail की जिसे मैंने बाद में blend कर दिया और फिर वह पॉइंटेड एरेजर से माउथ पे details आइड करीई from 573 कमा-डान के मैं से नेकि बाद म्सक रूस के तब जाइड कर दो कर दो की जाइड start तो नीचे चिन के अर्यार पे थोड़ा थोड़ा जादर पेस्कें का टेक्स्चियर था रोउसkim का टेक्च्चुर मोल्च तो उसे भी मैंने है योई ले बाले अटर आकर झाल झाल ये ये लेगर लीगो तिल देल झाल झाल झाल